नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आप सभी दर्शकों को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, महाशिवरात्रि को भगवान शिव की आराधना का मुख्य त्योहार माना जाता है। शिव को महाशिवरात्रि बहुत प्रिय है। शिव पुराण के ईशान संहिता के अनुसार इस दिन ही शिव करोड़ों सूर्य के समान प्रभाव वाले रूप में अवतरित हुए थे। दोस्तों, मान्यता है कि इसी दिन उनका और माता पार्वती का विवाह भी हुआ था। शिव का आशीर्वाद पाने के लिए भक्त व्रत भी रखते हैं। महाशिवरात्रि पर व्रत रखने का एक अलग ही महत्व है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि महाशिवरात्रि पर आपको कौन सी एक चीज खाने से पूरे साल जमकर पैसा आने वाला है। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। चलिए अब शुरू करते हैं आज का यूजफुल वीडियो। दोस्तों, महाशिवरात्रि के व्रत को सभी नर नारी रख सकते हैं। कहा जाता है कि भोलेनाथ जैसे वर की चाह में कुंवारी कन्याएं व्रत रखती हैं। माना जाता है उन्हें बहुत अच्छा वर मिलता है। सुहागन स्त्रियां भी शिवरात्रि के दिन व्रत रखती हैं। ऐसा करने से उनके पति का जीवन और स्वस्थ हमेशा अच्छा बना रहता है। दोस्तों, मान्यता है जो भी जातक महाशिवरात्रि का व्रत रखते हैं उन्हें नरक से मुक्ति मिलती है। इस व्रत के करने मात्र से ही सभी तरह के पापों से मुक्ति मिलती है और आत्मा की शुद्धि होती है। ऐसी भी मान्यता है कि इस दिन जहां जहां भी शिवलिंग स्थापित होता है उस स्थान पर भगवान शिव का स्वयं आगमन होता है। इसलिए शिव की पूजा के साथ शिवलिंग की विशेष आराधना करने की परंपरा है। दोस्तों, शिव अपने भक्तों को सच्चे दिल से आशीर्वाद देते हैं। महाशिवरात्रि पर व्रत रखने से व्यवसाय में वृद्धि और नौकरी में तरक्की मिलती है। दोस्तों, अगले दिन तिल, जौ और खीर आदि का दान देकर व्रत को समाप्त किया जाना चाहिए, जिससे महाशिवरात्रि के व्रत का आपको पूर्ण फल प्राप्त हो सके। दोस्तों, प्रातःकाल स्नान करके शिवलिंग पर दूध, दही, जल, पुष्प, बेलपत्र, धतूरा और बेर आदि चढ़ाए जाने का रिवाज है। महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर गंगा जल, दूध, दही, घी, शहद, धूप, दीप जलाकर मंत्र का जाप करने से जीवन की हर समस्या का समाधान हो जाता है।
दोस्तों, दिन के चारों पहर में पूजा करनी चाहिए। शिव स्तुति, शिव स्त्रोत का पाठ भी करना चाहिए। सायकाल के वक्त भगवान की आरती भी जरूर करनी चाहिए। दोस्तों, आगे बताया गया है व्रत में विशेष भोजन किया जाता है। व्रत के समय संभव हो तो जूस का सेवन करना चाहिए। इससे शरीर में पानी की कमी नहीं रहती है। शरीर दैनिक कार्यों को करने में सक्षम रहता है। सुबह के समय फलाहार करना चाहिए। फलाहार में संतरा, खीरा, पपीता, सेब आदि फल ले सकते हैं। Mahashivratri के व्रत में स्वास्थ्य भोजन नहीं खाना चाहिए। अगर दोस्तों आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्या ना हो तो बिना नमक के भी यह व्रत किया जा सकता है, वरना सेंधा नमक का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, इस व्रत में काली मिर्च का प्रयोग कर सकते हैं। कुछ लोग इस व्रत में मूंगफली नहीं खाते हैं, लेकिन यह आपके ऊपर है। आप चाहें तो मूंगफली खा सकते हैं अथवा नहीं। इस व्रत में मीठा भी खा सकते हैं। किसी फल की खीर जैसे गाजर या लौकी की खीर भी खाई जा सकती है। दोस्तों, Mahashivratri के व्रत में मखाना खा सकते हैं। इसका इस्तेमाल कई तरह से कर सकते हैं। कई लोग दूध के साथ खीर बनाकर इसको खाते हैं। दोस्तों, अगर व्रत में कुछ नमकीन खाना हो तो सिंघाड़े या कट्टू के आटे की पकौड़ी भी खाई जा सकती हैं। इनकी पूड़ियां भी आप बना सकते हैं। दोस्तों, व्रत में आलू भी खाया जाता है। मीठे में आलू को उबालकर उसका हलवा भी खा सकते हैं। इसके अलावा आलू को फ्राई करके खाया जा सकता है। दोस्तों, इस दिन साबूदाना भी खा सकते हैं। साबूदाना में कार्बोहाइड्रेट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, साथ ही कैल्शियम व विटामिन सी भी होता है। दोस्तों, इस व्रत के आते आते मौसम में हल्का फुल्की गर्मी आ जाती है तो ठंडाई भी पी जा सकती है। कुछ लोग तो शिवरात्रि के दिन प्रसाद स्वरूप ठंडाई में भांग मिलाकर भी पीते हैं। दोस्तों, शिव जी को भांग अत्यंत प्रिय होती है, लेकिन बिना भांग के भी व्रत में ठंडाई पी जा सकती है। दूध से बनी ठंडाई में कैल्शियम और प्रोटीन मिलता है। यह पेट के लिए भी अच्छा होता है। दोस्तों, इसके सेवन से व्रत के दौरान खाए गए तले भुने भोजन से हानि भी नहीं होती है और शरीर में ब्लड शुगर लेवल रहता है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.